बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, जैसे कि आप लोगों को याद होगा लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने endocrine system of human body discuss किया था, ठीक है, जिसमें हमने डिफरेंट ग्लैंड्स को और उनमें से रिलीज़ होने वाले हार्मोन्स को डिटेल में डिस्कस किया। आज का हमारा लेक्चर जो है इसमें हम लोग feedback mechanism और हमारा जो नर्वस सिस्टम है उसकी डिफरेंट डिसऑर्डर्स, इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, feedback mechanism की बात की जाए तो ये दो अल्फाज का मजमुआ है। फीडबैक का मतलब दरअसल लिया जाता है कि किसी की राय लेना। बेसिकली feedback mechanism से मुराद है कि किसी भी प्रोसेस को उसी के आउटपुट के से कंट्रोल किया जाता है। feedback mechanism की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये शॉर्ट क्वेश्चंस में भी पूछी जा सकती है। आप इसकी डेफिनेशन यूँ तरह से लिख सकते हैं कि regulation of a process by the output of the same process. किसी भी प्रोसेस का रेगुलेट होना अपनी ही आउटपुट से, इसको feedback mechanism बोलते हैं। अब हमारे पास feedback mechanism की दो टाइप्स हैं, आइए उन्हें डिस्कस करते हैं। First is positive feedback, second is negative feedback. इन दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है कि पॉजिटिव फीडबैक की बात की जाए तो इसका मतलब ये है कि if the output of the process increase the same process it is called positive feedback. और नेगेटिव फीडबैक क्या है, if the output of the process decrease और inhibit the amount of that process it is called negative feedback. ठीक है, अब हम इसको एग्जांपल से डिटेल में डिस्कस करते हैं। अगर हम मिसाल की बात करें कि पॉजिटिव फीडबैक की बात की जाए कि suckling action of a milk by a baby, यानी कि जब बच्चा माँ का दूध पीता है जितना ज़्यादा वो सक करता है उतना ही ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस होता है, और जितना वो कम सक करता है उतना ही कम मिल्क प्रोड्यूस होता है। ये जो प्रोसेस है ये पॉजिटिव फीडबैक है, यानी कि किसी भी प्रोसेस की आउटपुट से वो प्रोसेस जो है वो इंक्रीज़ कर जाता है या ज़्यादा हो जाता है। यानी कि बच्चे के ज़्यादा सक करने से दूध ज़्यादा ही प्रोड्यूस होता है और जितना वो कम सक करेगा उतना ही कम प्रोड्यूस होगा। अब अगर नेगेटिव फीडबैक की बात की जाए तो इसके एग्जांपल में इंसुलिन आ जाता है। अगर हमारे ब्लड, ब्लड में ग्लूकोज लेवल जो है वो कम हो जाए तो हमारा जो पैंक्रियाज है वो इंसुलिन पैदा करता है। इंसुलिन ब्लड से ग्लूकोज को अपटेक करता है और बॉडी का हिस्सा बनाता है, बार बार एब्जॉर्ब करता है, ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, यहाँ तक कि सेट पॉइंट से नीचे चली जाती है ब्लड की ग्लूकोज। इसके रिजल्ट में क्या होता है, इंसुलिन की प्रोडक्शन रुक जाती है।
यानी इंसुलिन ने अपना काम किया, उसका काम एक हद से बढ़ गया तो उसकी प्रोडक्शन को रोक दिया गया। ये नेगेटिव फीडबैक है। इसको हम नेगेटिव फीडबैक की मदद से समझ सकते हैं कि ब्लड में ग्लूकोज की कंसंट्रेशन एक सेट पॉइंट से नीचे चली गई तो ग्लूकागोन पैदा होना शुरू हो गया और इंसुलिन की प्रोडक्शन रुक गई। इंसुलिन के काम के ज़्यादा होने की वजह से इंसुलिन के प्रोडक्शन का रुक जाना ही बेसिकली हमारा नेगेटिव फीडबैक कहलाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, आपको अपनी स्क्रीन पे एक डायग्राम शो हो रही होगी। बेसिकली ये डायग्राम आपके एंडोक्राइन सिस्टम से सिस्टम की है, जिसमें हमारे पास डिफरेंट ग्लैंड्स होते हैं, जैसे कि आपको डायग्राम में नज़र आ रहा होगा। पिट्यूटरी ग्लैंड, उसकी लोकेशन बताई हुई है, ठीक है, हमने इसको डिस्कस किया था। देखें आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है ना कि इसके टू लोब्स हैं, एंटीरियर पोस्टीरियर लोब है, और इसके जो हार्मोन्स रिलीज़ करता है उसकी वजह से अगर वो कम ज़्यादा हो जाए तो जो कौन सी कंडीशंस हो रही होती हैं इंसान को, हमने वो डिस्कस की। साथ ही साथ आप लोग देखें कि थायराइड ग्लैंड दिखाया हुआ है, पैराथायरॉयड ग्लैंड दिखाया हुआ है जो कि पोस्टीरियर टू थायराइड होता है। साथ में पैंक्रियाज, जिसमें हमने कहा था कि इसका एक बड़ा पार्ट जो है वो एक्सोक्राइन ग्लैंड के तौर पे काम कर रहा होता है और एक छोटा पार्ट जिसे हम लैंगरहैंस कहते हैं वो एंडोक्राइन ग्लैंड के तौर पे वर्क कर रहा होता है। साथ में एड्रीनल ग्लैंड का दिखाया हुआ है, लोकेशन जो है ये किडनी के साथ पड़ा होता है, ठीक है। साथ ही साथ जो मेल्स और फीमेल्स में हमने पढ़ा था कि टेस्टिस और ओवरीज होते हैं, ये डिफरेंट हार्मोन्स रिलीज़ कर रहे होते हैं जो कि पर्सन में सेकेंडरी करेक्टरिस्टिक्स प्रोड्यूस करते हैं, उसकी डायग्राम भी आपको यहाँ पे शो हो रही है। ओके ओके स्टूडेंट्स, अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं जो कि है disorders of nervous system. Basically इस चैप्टर में हमने नर्वस सिस्टम को डिटेल से डिस्कस किया। हमने सेंट्रल नर्वस सिस्टम, हमने पेरिफेरल नर्वस सिस्टम को डिस्कस किया, ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड को डिस्कस किया, हमने सोमैटिक और ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को डिस्कस किया। इस नर्वस सिस्टम में अब कुछ ख़राबियाँ भी पैदा हो सकती हैं जिन्हें हम nervous disorders बोलते हैं, ठीक है। अब दो तरह की ख़राबियाँ हैं जो कि यहाँ पे डिस्कस की हुई हैं। Number one is vascular disorder, number two is functional disorder, ठीक है। अब वेस्कुलर डिसऑर्डर की एग्जांपल की बात की जाए तो इसके एग्जांपल में आ जाता है पैरालिसिस या फिर पैरालिसिस, ठीक है। अगर फंक्शनल डिसऑर्डर की बात की जाए तो इसकी एग्जांपल एपिलेप्सी है, ठीक है। स्टूडेंट्स, अब इन दोनों कंडीशंस को हम वन बाय वन डिटेल से डिस्कस करते हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं हम पैरालिसिस से। पैरालिसिस को उर्दू में फालिज कहा जाता है। ये एक ऐसी बीमारी है कि जिससे मुतासरा शख्स के जिस्म का कुछ हिस्सा जो है वो नकारा हो जाता है, वो बिल्कुल काम नहीं करता, ठीक है, अपना फंक्शन लूज़ कर देता है। इसको हम फालिज का अटैक होना या फिर पैरालिसिस बोलते हैं, ठीक है। ये शॉर्ट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप इसमें लिख सकते हैं complete loss of function by the body और a part of body. Okay, further details की तरफ हम चलते हैं। अब अगर हम इसकी कॉजेज़ देखें तो यानी कि पैरालिसिस या जो फालिज है हमारे पास, इसकी कौन सी कॉजेज़ हो सकती हैं। अब इसके डिफरेंट कॉजेज़ में आता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है, यानी कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में कोई भी डिसफंक्शन आ जाना या कोई प्रॉब्लम आ जाना, या फिर हम कह सकते हैं कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में कोई इन्फेक्शन हो जाना। नंबर टू, कोई पॉइजन भी इसकी वजह हो सकता है, यानी कि कोई जहरीला मवाद आ जाए तो। नंबर थ्री, स्ट्रोक, ठीक है। स्ट्रोक का मतलब क्या है? ब्लड वेजल का रप्चर हो जाना, ठीक है, यानी कि खून की नाली का फट जाना, वो खून की नाली जो कि हमारे दिमाग तक, हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक खून लेकर जा रही है। इसी तरह क्लोटिंग, ठीक है, यानी कि खून का जम जाना। हमने पैरालिसिस की चार कॉजेज डिस्कस की, यानी कि सीएनएस में कोई इन्फेक्शन हो जाना, कोई पॉइजन आ जाना, यानी कि कोई ऐसा जो है ना मटेरियल, कोई ऐसा, कोई ऐसी चीज़ हमारे माइंड में चली जाए जिसकी वजह से जो है ना पॉइजन फैल जाए, या फिर स्ट्रोक का हो जाना, या इसके अलावा क्लोटिंग हो जाना। इस सब की वजह से क्या होता है, पैरालिसिस हो सकता है। यानी जिस्म के जिस हिस्से को खून की सप्लाई रुक जाएगी वो हिस्सा बिल्कुल नकारा हो जाएगा, डेड हो जाएगा, उसका काम ख़त्म हो जाएगा और वो मुर्दा हो जाएगा, और हम ये कहेंगे कि उसको फालिज का अटैक हुआ है। अब स्टूडेंट्स, फालिज का अटैक पूरे जिस्म पे भी आ सकता है, जिस्म के ऊपर वाले हिस्से पे भी आ सकता है, नीचे वाले हिस्से पे भी आ सकता है, ठीक है, या और सिर्फ बाजुओं पे भी आ सकता है, या फिर सिर्फ टांगों पे भी आ सकता है, ठीक है। ये फालिज का अटैक है जिसे हम पैरालिसिस बोलते हैं, यानी कि ब्लड सप्लाई में ख़राबी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही होती है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं एपिलेप्सी को। एपिलेप्सी कहते हैं मिर्गी के दौरे पड़ना। स्टूडेंट्स, ये भी नर्वस सिस्टम का डिसऑर्डर है, यानी असाबी निज़ाम की ख़राबी है। शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एपिलेप्सी क्या होता है, और आप लिख सकते हैं एबनॉर्मल और excessive discharge of nerve impulse, ठीक है। ये बेसिकली एपिलेप्सी कहलाता है, यानी कि नर्व इम्पल्स का गैर मामूली तौर पे या फिर बहुत ज़्यादा पैदा होना या डिस्चार्ज होना एपिलेप्सी की वजह बनता है, ठीक है। इसकी डिफरेंट वजूहात हैं, वो कौन-कौन सी हैं हम वो डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आप ये समझ लीजिए कि ये एक कन्वल्सिव डिसऑर्डर है, इसमें दौरे पड़ते हैं और सीजर्स, सीजर्स का मतलब होता है झटके लगना, ठीक है। हमारे मुआशरे में जहाँ तोहम परस्ती पाई जाती है, जहाँ कमज़ोर अकायद पाए जाते हैं, वहाँ ये समझा जाता है कि आ, इस बीमारी की जो वजह है ना बेसिकली वो कोई भूत या प्रेत है या कोई साया है या कोई जादू के असरात है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दरअसल ये एक nervous disorder है जिसमें दरअसल एक्सेसिव अमाउंट में या एबनॉर्मल अमाउंट में जो नर्व इम्पल्स है उसका डिस्चार्ज होता है। इसके रिज़ल्ट में ये कंडीशन जो है वो बॉडी में डेवलप होती है।
कॉजेज़ की बात की जाए तो अगर ये छोटी उम्र में हो तो इसकी वजह जेनेटिक्स भी हो सकती है, यानी इनहेरिटेंस हो सकती है, म्यूटेशन की वजह से हो सकती है, या फिर कोई डेवलपमेंटल प्रॉब्लम भी हो सकती है। लेकिन अगर ये बीमारी जो है बड़ी एज में हो रही है, यानी कि ओल्ड एज में या फिर आ, आ, बड़ी एज में हो रही है, तो इसकी वजह ट्यूमर भी हो सकती है, ठीक है। हेड का कोई ट्रॉमा, कोई चोट लग जाना, वो भी हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पैदा होने वाला कोई इन्फेक्शन भी इसकी वजह बन सकता है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, अब अगर इसके ट्रीटमेंट की बात की जाए तो इस बीमारी का कोई ऐसा इलाज तो नहीं है, लेकिन इसके सिम्टम्स को ट्रीट करने के लिए जो मेडिसिन यूज़ की जाती हैं उसमें एंटी कन्वल्जेंट्स और एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स बोला जाता है, ठीक है। यानी कि ये ड्रग्स जो हैं झटकों की शिद्दत को कम करती हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक बात जहन में रखिएगा कि बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। अगर कोई पेशेंट एपिलेप्टिक है, यानी कि उसे मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, झटके लगते हैं, उसके उस दौरान उसके मुंह में कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए, वरना वो उसकी सूरत में क्या होगा कि अपनी ज़ुबान को अपने दांतों से चबा सकता है, ठीक है। स्टूडेंट्स, ये थी नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर्स, ठीक है। आज के इस लेक्चर के बाद हमारा जो चैप्टर ट्वेल्व है वो कंप्लीट होता है। आपने इसे अच्छे से याद कर लेना है, इसके इसके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर रखना है ताकि आपको पेपर्स में कोई डिफ़िकल्टी ना आए। It's all about today's lecture. Thank you.